चुमेरे गोरी चुमेरे गोरी चली कहा चोरी चोरी हवासे है बंदी दोरी रेशन तवायफ के कोठे से निकला एक इज़ददार फिल्मी परिवार आज इस परिवार की हैसियत इतनी बढ़ गई है कि उनकी बेटी का रिष्टा कपूर खांदान में हुआ है वही कपूर खांदान जिसने तवायफ की बेटी होने के कारण नर्गिस को अपनाने से इनकार कर दिया था इस परिवार के मुखिया ने 40-50 के दशक में लीविन में रहना स्वीकार किया था हिंदू पिता और मुसल्मान मा के बच्चों का परिवार आखिर कैसे बन गया बॉली वुट का नामी परिवार किसने कहा था कि मैं हरामी हूँ और अगर मेरी बेटी मेरी बेटी नहोती तो मैं उससे शादी कर लेता कौन सा है ये परिवार जिसकी हर पीड़ी ने समाजिक बंधनों को ताक पर रखा और आखिर तवायफ के कोठे से निकल कर कपूर खांदान की बहु बनने तक का सफर इस परिवार ने कैसे पूरा किया यही सब हम आपको आज बताएंगे पर अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकोन को दबा दीजिए तक कि हमारे सारे नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके नमश्कार मैं हूँ नीलम शुक्ला देवांगन और आप देख रहे हैं लेमन चूस कैंडी तो हम बात कर रहे हैं बदनाम गलियों से निकले एक नामी खांदान की कहते हैं इंसान की हैसियत उसका रुद्बा पैसा बदल कर रख देता है और इस परिवार के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ पैसा आया तो लोग इनका अतीत भूल गए पर अतीत कभी किसी का पीछा नहीं छोड़ता आज हम इस परिवार का अतीत आपको बताएंगे जिसको सुनकर आप आश्यरिच चकित रह जाएंगे यह परिवार कोई और नहीं कपूर खांदान का ताजा ताजा समधी बना भट परिवार है इस परिवार की बेटी आलिया भट की राज कपूर के पोते रनवीर कपूर से शादी हुई है यह एक प्रेम विवा है और बेमेल भी क्योंकि दोनों की उम्र के साथ साथ इनके खांदान की भी कोई बराबरी नहीं है जहां एक और कपूर खांदान के मुख्या पृत्वी राज कपूर एक नामी व्यक्ति थे वहीं भट परिवार के मुख्या नाना भाई अपनी अयाशियों और लीव इन रिलेशन रिष्टे के लिए बॉलीवुड का एक बदनाम नाम थे अकसर महेश भट का आसमाजिक व्योहार और बयान लोगों को चौकाता रहा है कभी वो एक पतनी के होते दूसरी शादी कर लेते हैं कभी वो धर्म बदल कर शादी कर लेते हैं तो कभी अपनी ही बेटी पूजा भट को लिप लॉक किस करके उनसे शादी करने की हसरत तक जताते हैं और यहां तक कभी कभी खुद को हरामी तक कह देते हैं महेश भट के ये सारे संसकार उनके खून का असर है दरसल उनके पिता नाना भाई भट भी अपने जमाने में बहुत बड़े अयाश थे उनकी फिल्मों से ज़्यादा फिल्मी गलियारे में उनके और उनकी रखेल के अयाशी के किस से कहे सुने जाते थे और नाना भाई का ये व्योहार भी उनके ही खून की वदौलत था जर सर्फ फिल्मी गलियारे की खबरों की माने तो नाना भाई भट की माह तवायव थी और पिता तवायवों के दलाल नाना भाई के माता पिता में प्रेम हुआ और उनके प्रेम की निशानी बने नाना भाई बाद में नाना भाई की मा कोठे की मालकिन बन गई बोला था मैंने रजिया को सिधा घर में घुशूंगी लो घुश गई नाना भाई का शुरुवाती जीवन कोठे पर ही बीता बाद में 22 साल की उम्र में वो बॉलिवुड में किस्मत आजमाने आ गए 1937 में उन्होंने बॉलिवुड में स्क्रिप्ट राइटर के तौर पर कदम रखा था 1940 की दशक में नाना भाई ने साउंड रिकॉर्डिस से डारेक्शन की दुनिया में कदम रखा 1946 में उन्होंने दीपक पिक्चर्स की नीव रखी नाना भाई ने हेमलता नाम की महिला से शादी की थी जिनके पुत्र फिल्मी लेखक रॉबिन भट है इसके बाद नाना भाई का नाम एक्टरिस स्रीरीन महुम्मद अली से जुड़ा श्रीरीन अपने जमाने की प्रसिद अभिनेत्रियों में से एक थी उन्होंने मुंबई की सेठानी, शम्शीर अरब और पासिंग शो जैसे अनेक फिल्मों में काम किया अभिने के दोरान ही उनके फिल्म निर्माता नाना भाई उर्फ बटुग भट से मुलाकात हुई और दोनों में प्रेम हो गया कहते हैं दोनों की किस से उन दिनों फिल्मी गलियारे में लोग खूप चटखारे लेकर कहा सुना करते थे लोग दभी जुबान में शीरीन को नाना भाई की रखेल तक कहा करते थे क्योंकि नाना भाई और शीरीन बिना शादी के एक दूसरे के साथ रहते थे नाना भाई ने ना कभी हेमलता को छोड़ा और ना ही शीरीन को पतनी का दर्जा दिया आगे चल कर नाना भाई और शीरीन की बिना शादी के दो संताने भी हो गई महेश भट और मुकेश भट शिरीन नाना भाई के रिष्टे को पहली पतनी हेमलता के परिवार ने भी माननेता नहीं दी इसलिए नाना भाई भट के दो परिवार दो घर हो गए एक जायज और दूसरा ना जायज नाना भाई भट ने भी इंडस्ट्री में खूब नाम और पैसा कमाया साल 1957 में आई मिस्टर एक्स और 1969 में आई फिल्म कंगन उनकी नामी फिल्म में रही बॉलिवुड में डबल रोल का कॉंसेट भी नाना भाई भट लेकर आये थे उन्होंने इसकी शुरुवात 1942 में मुकाबला फिल्म से की थी उस समय के लिए कॉंसेट काफी नया था और अलग भी जो लोगों को खूब पसंद आया नाना भाई भट ने हिंदी और गुजराती दोनों को मिला कर लगभख सौ फिल्म में बनाई और बहुत सारा पैसा कमाया और इसी पैसे की बदलत दोगुन का अतीत भूलने लगे नाना भाई और हेमलता के साथ बच्चे थे वही नाना भाई और शीरीन के दो बच्चे थे महेश भट और मुकेश भट दोनों ही फिल्म इंडस्ट्री का जाना पहचाना नाम है लेकिन अगर हम महेश भट की बात करें तो अपने परिवार के सबसे चर्चित और नाम कमाने वाले शक्स महेश भट ही है महेश भट ने धेरो फिल्मों की पठकताई लिखी है निर्देशक रहे हैं और निर्माता भी महेश भट की जादतर फिल्मों की पठकता नाजायज बच्चे के इर्द गिर्द घूनती है जो महेश भट की अपनी कहानी है बच्पन में उनको और उनके भाई मुकेश भट को कितनी ही बार नाजायद होने का ताना मारा गया था और ये दर्द इन फिल्मों में नजर आता है अब तु जल्दी से बड़ा हो जाँ मैं बहुत ठक गई हूँ कहते हैं इनसान अपने अतीत में हुई गल्दियों को देख कर सीखता है और वही गल्दियां दोहराता नहीं है पर महेश भट के मामले में ये बात एकदम बेमानी साबित होती है भलही महेश भट अपने पिता नाना भाई से नफरत करते हूं और गाहे बगाहे पब्लिक प्रेटफॉर्म पर इस बात को दोहराते भी रहे हो पर उन्होंने अपना जीवन अपने पिता की भाईती ही विताया है तु प्यार है किसी और का तुझे चाहता बस फर कितना है कि उनके पिता ने दूसरी शादी नहीं की थी पर महेश भट ने दूसरी शादी भी की और उस शादी से उनकी ऑलाद भी हुई और ये दूसरी शादी उन्होंने अपनी मा का धर्म अपना कर की जीहां महेश भट ने अपनी मा शीरीन का धर्म इसलाम अपनाया और फिर दूसरी शादी की महेश भट ने पहली शादी साल 1968 में ब्रिटिस लेडी लॉरिन ब्राइट जिसने बाद में अपना नाम बदल कर किरन कर लिया था उससे की थी किरन और महेश भट की दो संताने हुई बेटी पूजा भट और बेटा राहुल भट और महेश भट की पहली शादी बहुत जादा लंबी नहीं चली उनके करियर के उतार चड़ाओर और पैसो की तंगी के चलते उनकी लडाईया होने लगी लो मान लिया हमने है प्यार नहीं तुमको इसी भी शादी शुदा और दो बच्चों के पिता महेश भट का दिल परवीन बॉबी पर आ गया वो परवीन के साथ लीविन में रहने लगे वही लीविन जिसने उनकी मा का जीवन बरबाद किया था और दोनों भाईयों को नाजायस्त संतान होने का दुख दिया था उसी लीविन में महेश भट परवीन बॉबी के साथ रहने लगे महेश भट परवीन बॉबी के साथ तो रहे पर उस रिष्टे को नाम नहीं दिया फिर परवीन बॉबी के दिमागी बिमार होने पर ये रिष्टा तूट गया और बाद में परवीन बॉबी ने कथित तोर पर सुसाइट कर लिया जिसका जिम्मेदार कई बार महेश भट को ठहराया गया है परवीन के बाद भी महेश भट वहीं रुके नहीं उसके बाद उनका दिल आया सोनी राजदान पर फिल्म शारांश की स्चूटिंग के दरान उनकी मुलाकात सोनी राजदान से हुई जो एक ब्रिटिस एक्टरस थी जब उनका दिल सोनी राजदान पर आ गया तो उन्होंने सोनी राजदान से शादी करने की सोची महेश भट ने दूसरी शादी का फैसला कर लिया और धर्म बदलने का भी फैसला लिया पहली पत्नी से अलग होने के बावजूद इसलाम धर्म कबूला और सोनी के साथ निकाह पढ़ा इसका कारण था कि महेश भट अपने पिता का सरनेम जरूर लगाते थे पर वो दिल से अपनी मा का धर्म इसलाम ही मानते थे ऐसा उन्होंने कई बार कहा भी है सोनी राजदान और महेश भट की भी दो बेटिया हैं आलिया भट और शाहिन भट अब आते हैं भट परिवार की तीसरी पिड़ी यानि महेश भट के बेटे बेटियों पर यहां भी खून ने अपना रंग दिखाया जिस नाना भाई से नफरत का इजहार करते महेश भट नहीं ठकते थे उन्ही नाना भाई का खून ना सिर्फ उनके सर चड़ कर बोला बलकि उनके बच्चों पर भी इसका असर साफ दिखा सबसे पहले जिक्र उनकी बड़ी बेटी पूजा भट का पूजा ने कुछ हिट फ्लॉफ फिल्मों में काम किया है इस दोरान उनके प्रेम के किस से कभी राहुल रॉय के साथ तो कभी रर्मीर शौरी के साथ कभी बॉबी देओल के साथ तो कभी फरदीन खान के साथ सुनाई पढ़ते रहे इसके अलावा भी कई स्टार्स हैं जिनके साथ पूजा भट का नाम जुड़ा पर वो विवादों में तब घिरी जब महेश भट के साथ उनकी लिप लॉक की फोटो वाइरल हुई बेटी के साथ आपत्ती जनक फोटो पर शर्मिंदा होने की जगा महेश ने बहुत ही विवादिद वयान दिया महेश ने कहा अगर पूजा उनकी बेटी नहीं होती तो वो पूजा से शादी तक कर सकते थे बाप बेटी का ऐसा रूप भारत में देखने को शायद ही मिले बाद में पूजा भट ने मनीश मकीजा से शादी भी की पर उनका रिष्टा चल नहीं पाया और ग्यारा साल के बाद 2014 में दोनों अलग हो गए मैं हरामी हूँ मेरी बेटी अगर मेरी बेटी नहोती तो मैं उससे शादी कर लेता दो शादियां कई अफेयर जिसमें परवीन बॉबी के साथ तो लीविन में रहे पर बाद में भी कई अभिनेतियों के साथ जोर जबरदस्ती और कास्टिंग काउच से जुड़े किस से महेश भट के साथ चुड़ते रहे कभी जिया खान तो कभी रिया आदी के साथ भी उनकी आपत्ती जनक फोटो अभी भी पब्लिक डोमेन में है भट परिवार में चाहे वो नाना भाई भट हों महेश भट हों या पूजा भट किसी ने भी समाजिक मर्यादाओं का पालन नहीं किया पैसा कमाकर नाना भाई ने तवायव के बेटे होने का कलंक अपने माथे से धो दिया और पैसे के बल पर ही नाना भाई की नाजायत संतान मुकेश भट और महेश भट ने फिल्मी दुनिया में बड़ा नाम कमाया इतना बड़ा नाम की कपूर खांदान जैसा बड़ा खांदान उनके घर की बेटी से अपनी रिष्टेदारी जोड़ रहा है इसलिए कहा गया है कि पैसा सारी कहानी पलट कर रख देता है तो आपको हमारी यह स्टोरी कैसे लगी हमें कमेंट्स में बताएं आज की वीडियो में बस इतना ही अब मुझे यानि अपनी दोस्त और होस्त नीलम शुक्ला देवागन को दीजिये इजाजत नमस्कार